नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Rojgar Way में। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें। तो दोस्तों, किसी ने बहुत कमाल की बात कही है कि ज़िंदगी में कभी हार नहीं मारनी चाहिए, क्या पता एक, एक और कोशिश आपको जीत दिला दे। तो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आपका SSC GD 2022 T twenty mock test series में। ये हमारे प्रैक्टिस सेट नंबर दसवां है। मैं आशा करता हूं कि प्रीवियस में जो क्वेश्चन आपको करवाए जा रहे हैं उसका आप लोग एनालिसिस जरूर करते होंगे। तो आइए चलते हैं हम आज के पहले क्वेश्चन की तरफ। तो दोस्तों, पहला क्वेश्चन है, ऋग्वेद के किस मंडल में शूद्र का उल्लेख पहली बार मिलता है? तो दोस्तों, इसका ऑप्शन ए है सातवें मंडल में, ऑप्शन बी है आठवें मंडल में, या ऑप्शन सी नौवें में, ऑप्शन डी है दसवें मंडल में। तो बताइए इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो दोस्तों, इसका आंसर हो जाएगा दसवें मंडल में। दसवें मंडल में दोस्तों शूद्र का उल्लेख मिलता है। दोस्तों, ऐसा कहा गया है कि दसवें मंडल में चतुर्थ समाज का उल्लेख किया गया है, जिसमें ब्रह्मा के मस्तिष्क से ब्राह्मणों का उल्लेख हुआ है। इनके भुजाओं से क्षत्रियों का उत्पत्ति मानी जाती है। इनके जांघों से, ब्रह्मा के जांघों से वैश्यों की उत्पत्ति मानी जाती है और इनके चरणों से शूद्रों का उल्लेख उत्पत्ति मानी जाती है। तो इस प्रकार वेदों में कहा गया है, पुराणों में, वेद में, ऋग्वेद के वेदों में कहा गया है ऐसा। तो इस तरीके से इसका जवाब हुआ दसवें मंडल में शूद्र का उल्लेख मिलता है। और शूद्र कहाँ है? ब्रह्मा के चरणों से उत्पत्ति हुई है शूद्रों की, ऐसा माना गया है। तो दोस्तों, आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, सोलह महाजनपदों की सूची किसमें उपलब्ध है? तो ऑप्शन ए है महाभारत में, या बी है छांदोग्य निकाय में, या सी अंगुत्तर निकाय में, या ऑप्शन डी संयुक्त निकाय में। तो बताइए इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो दोस्तों, इसका आंसर हो जाएगा अंगुत्तर निकाय में, ऑप्शन सी। अंगुत्तर निकाय ये किससे संबंधित है? ये बुद्ध जो थे, बुद्ध से संबंधित था, बौद्ध ग्रंथ है ये। अंगुत्तर निकाय बौद्ध ग्रंथ से संबंधित है। आइए अगले क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, शिवाजी के प्रशासन में पेशवा किसे कहा जाता था? तो ऑप्शन है कि धार्मिक मामलों के मंत्री को, या ऑप्शन बी रक्षा मंत्री को, या ऑप्शन सी प्रधानमंत्री को, या ऑप्शन डी व्यायाम मंत्री को। तो पेशवा की उपाधि किसको दी जाती थी? तो दोस्तों, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी प्रधानमंत्री को। प्रधानमंत्री को दी जाती थी दोस्तों पेशवा की उपाधि। पेशवा, पहला पेशवा कौन थे? पहला पेशवा किसको बनाया था शिवाजी ने? तो पहला पेशवा बनाया था बालाजी बाजीराव को बनाया था इन्होंने, पहला पेशवा बनाया था।
और चलिए कुछ तथ्य जान लेते हैं। बालाजी विश्वनाथ नाम था इनके, प्रधानमंत्री को जो पहला प्रधानमंत्री पेशवा थे तो उनको बालाजी विश्वनाथ नाम था उनका। तो आइए कुछ जान लेते हैं शिवाजी के बारे में। सबसे पहले तो ये जानेंगे कि शिवाजी के पिता का नाम क्या था। तो शिवाजी के पिता का नाम था शाहजी भोसले, अक्सर परीक्षाओं में पूछ लिया करता है। दोस्तों इनकी माता का नाम क्या था? तो इनकी माता का नाम जब पूछे तो इनकी माता का नाम जीजाबाई था। दोस्तों इनके गुरु का नाम क्या था? तो गुरु का नाम कोंडदेव था। और इनके समय में प्रथम मराठा साम्राज्य प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध कब हुआ था, जिसमें कौन सी संधि हुई थी? तो आंसर देंगे इसका प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध सत्रह सौ बयासी में हुआ था और इसमें सालबाई की संधि हुई थी। दोस्तों दोस्तों पूछता है कि चौथ एवं सरदेशमुखी कर किसने चलाया था? तो चौथ एवं सरदेशमुखी कर शिवाजी ने चलाया था। और शिवाजी ने सूरत को कितनी बार लूटा था? तो शिवाजी ने सूरत को दो बार लूटा था, एक बार लूटा था सोलह सौ चौंसठ में और दूसरी बार लूटा था सोलह सौ सत्तर में। तो दोस्तों इस तरीके से शिवाजी के मंत्रिमंडल को क्या कहा जाता था? तो शिवाजी के मंत्रिमंडल को अष्टप्रधान कहा जाता था दोस्तों। तो चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन है, सत्यार्थ प्रकाश पुस्तक के लेखक कौन है? तो ऑप्शन है रविन्द्रनाथ टैगोर, बी है दयानंद सरस्वती, सी है जयदेव, डी है कालिदास। तो दोस्तों इसका आंसर बताइए आप लोग। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा दयानंद सरस्वती, ऑप्शन बी। दोस्तों सत्यार्थ प्रकाश पुस्तक, ये सत्यार्थ होगा, यहाँ पे कुछ मिसप्रिंट हो गया है। सत्यार्थ प्रकाश के पुस्तक के लेखक हैं दयानंद सरस्वती। जयदेव की पुस्तक का नाम जो हाईलाइटेड है, तो जयदेव की पुस्तक है गीत गोविंद, ये बहुत बार परीक्षाओं में पूछता है दोस्तों। दोस्तों कालिदास के पुस्तक पुस्तक का क्या नाम है बताइए आप लोग। तो कालिदास के पुस्तक का नाम है कुमार संभवम। और एक और पुस्तक है इनकी दोस्तों अभिज्ञान शकुंतलम, ये बहुत बार परीक्षाओं में पूछता है। रविन्द्रनाथ टैगोर की पुस्तक का क्या नाम है? तो गीता गीतांजलि, ये बहुत बार परीक्षाओं में पूछता है। दोस्तों आइए अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, गांधी इरविन समझौता किससे संबंधित है? तो ऑप्शन ए है भारत छोड़ो आंदोलन, बी है सविनय अवज्ञा आंदोलन, सी है असहयोग असहयोग खिलाफत आंदोलन या डी रॉलेट एक्ट आंदोलन। तो बताइए इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा सविनय अवज्ञा आंदोलन। गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? पाँच मार्च उन्नीस सौ इकतीस में गांधी इरविन समझौता हुआ था और ये सविनय अवज्ञा आंदोलन से संबंधित है। भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत कब हुई थी? तो इसकी शुरुआत हुई थी नौ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस में। असहयोग खिलाफत आंदोलन किससे संबंधित है? तो ये रॉलेट एक्ट हुआ आपका, रॉलेट एक्ट, जलियांवाला बाग कांड, खिलाफत आंदोलन, इन तीनों की इन तीनों के कारण जो है इसको गांधी जी ने शुरू किया था असहयोग खिलाफ खिलाफत आंदोलन। रॉलेट एक्ट क्या था?
रॉलेट एक्ट कब शुरुआत हुई थी इसकी? रॉलेट एक्ट की 19 मार्च 1919 को एक कानून आया था, तो रॉलेट एक्ट आंदोलन शुरू हुआ था। इसमें इसका एक कहावत है, ना कोई दलील, ये बहुत काला कानून है, संदेह के आधार पर किसी को गिरफ्तार कर लिया जाता था। तो ना कोई दलील होती थी इसमें, ना कोई वकील और ना कोई और भी था एक, तो इस हिसाब से इसको जानेंगे। रॉलेट एक्ट को ही काला कानून कहा जाता था। आइए अगले क्वेश्चन की तरफ। सबसे लंबे समय तक भारत के राष्ट्रपति कौन थे बताइए? Option A doctor Rajendra Prasad, option B doctor Radhakrishnan, option C doctor Zakir Hussain, option D V V Giri. तो बताइए इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा वी वी गिरी सबसे लंबे समय तक भारत के राष्ट्रपति रहे हैं। राजेंद्र प्रसाद भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे। और अगर पूछता है कि भारत के पहले उपराष्ट्रपति तो राधाकृष्णन थे भारत के पहले उपराष्ट्रपति। जाकिर हुसैन भारत के प्रथम मुस्लिम राष्ट्रपति थे दोस्तों। आइए अगले क्वेश्चन की तरफ। तो दोस्तों आइए अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। भारत के किस राज्य में समान नागरिक संहिता लागू है? तो ऑप्शन ए है मेघालय, ऑप्शन बी है केरल, ऑप्शन सी है हरियाणा या डी गोवा। तो बताइए, तो बहुत बार क्वेश्चन पूछा हुआ है एसएससी की परीक्षा में, बहुत बार ज़्यादा क्वेश्चन पूछता है। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी गोवा। गोवा में समान नागरिक संहिता लागू है। दोस्तों क्वेश्चन पूछता है कि गोवा में जो पहले था किसका उपनिवेश था? तो पुर्तगाल का निवेश था यहाँ पे। पुर्तगालियों से गोवा को कब आज़ाद करा लिया गया? तो 19 दिसंबर 1961 में पुर्तगालियों से आज़ाद करा लिया गया था इसको। और पूछता है कि इसका गोवा राज्य का गठन कब हुआ था? तो 30 मई उन्नीस सौ सत्तासी में गोवा राज्य का गठन हुआ था। और गोवा राज्य की राजधानी अगर पूछती है दोस्तों, गोवा राज्य की राजधानी पणजी है। और वर्तमान समय में इसके कौन कौन है मुख्यमंत्री? कमेंट बॉक्स में हम लोग जरूर बताएंगे। और गोवा का सबसे बड़ा शहर कौन सा है? तो वास्को डी गामा इसका सबसे बड़ा शहर है गोवा राज्य के, गोवा राज्य का। और क्षेत्रफल के आधार पे सबसे छोटा राज्य है, ये जरूर याद रखेंगे हम लोग। भारत का भारत का सबसे छोटा क्षेत्रफल के आधार पर राज्य कौन सा है? तो गोवा वो है। आइए अगले क्वेश्चन की तरफ। लोकसभा में कम से कम कितने सत्र बुलाए जाते हैं? तो दोस्तों इसका आंसर बताइए आप लोग, वर्ष में दो बार, एक बार या तीन बार या चार बार? तो बताइए। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा वर्ष में तीन बार। तो वो तीन सत्र कौन कौन से आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएंगे। आइए अगले क्वेश्चन की तरफ। सामाजिक सुरक्षा एवं सामाजिक बीमा किसके विषय हैं? बताइए इसका आंसर। समवर्ती सूची के हैं या अवशिष्ट सूची के या राज्य सूची के या संघीय सूची के? तो बताइए इसका आंसर क्या हो जाएगा। तो दोस्तों ये समवर्ती सूची का ही विषय हो सकता है, क्योंकि सामाजिक सुरक्षा और सामाजिक बीमा ये तो केंद्र के लिए भी जरूरी है और राज्य के लिए भी जरूरी है, तो ये दोनों कानून इसमें बना सकते हैं, तो इसलिए समवर्ती सूची का विषय हो जाएगा। इस समय समवर्ती सूची में कितने विषय हैं?
तो इस समय अगर पूछता है समवर्ती सूची में कितने विषय हैं तो इस समय हो जाएगा कि समवर्ती सूची में बावन विषय हैं। अगर पूछता है कि राज्य सूची में कितने विषय हैं, सौ, तो इकसठ विषय राज्य सूची में है। अगर पूछता है कि केंद्र में कितने सूची हैं तो सौ सौ सूची है, सौ विषयों पर कानून केंद्र बना सकता है इस समय। आइए अगले क्वेश्चन की तरफ। प्रच्छन्न बेरोजगारी को और किस नाम से जाना जाता है? अल्प बेरोजगारी या मौसमी बेरोजगारी या चक्रीय बेरोजगारी या घर्षणात्मक बेरोजगारी? तो बताइए इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों। मौसमी बेरोजगारी तो होगी नहीं, चक्रीय भी नहीं होगी, घर्षण। तो दोस्तों इसका ऑप्शन हो जाएगा अल्प बेरोजगारी। प्रच्छन्न बेरोजगारी का मतलब क्या होता है? जैसे कि मान लीजिए कि नोकिया का एक समय था, नोकिया का मोबाइल मिलता था, तो नोकिया का मोबाइल था तो उसको रिप्लेस करके ये आ गया मार्केट में सैमसंग आ गया। तो अब तो नोकिया तो कोई ले नहीं रहा, अब हमको सैमसंग सब कोई मतलब सैमसंग को सैमसंग की तरफ जा रहा है। तो हमने भी क्या किया, नोकिया को बंद करके अब सैमसंग की एजेंसी ली अपनी दुकान खोलने के लिए नहीं। तो दोस्तों इतने समय में जितना भी टाइम लग रहा है सैमसंग का एजेंसी लेने में या इसको सैमसंग का एजेंसी लेने में या इसको दुकान में इसको सामान लाने में, तो जितने समय की एक महीने या दो महीने जितने समय के लिए हमारी दुकान नहीं चली तो उसी को बोलते हैं अल्प बेरोजगारी। कुछ समय के लिए ये होता है, फिर से सही हो जाता है। तो दोस्तों आइए अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। प्रथम क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक की स्थापना किस वर्ष हुई? तो दोस्तों बताइए, ये भी बहुत बार क्वेश्चन पूछा हुआ है। तो 1977, 1976 या 1974 या 1975? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा 1975 में हुई थी क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक की स्थापना। आइए, ये हर शहरों में है लगभग। आइए अगले क्वेश्चन की तरफ। भारत में हीरे की खानें कहाँ पे हैं? ये तो हम लोग बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, तो इसका आंसर तो आप लोग को ज़रूर पता होगा। बताइए, कर्नाटक, उत्तर प्रदेश या मध्य प्रदेश या तमिलनाडु? तो भारत में हीरे की खानें मध्य प्रदेश में है दोस्तों। यहाँ एक पन्ना नाम का शहर है, वहीं पे मिलता है। पन्ना में कहावत भी है, पन्ना की तमन्ना है कि हीरा मिल जाए। तो इस तरीके से हम लोग याद रखेंगे, पन्ना में मिलता है हीरा मध्य प्रदेश के। आइए अगले क्वेश्चन की तरफ। देश का सबसे गहरा बंदरगाह कौन सा है? तो बताइए, कांडला बंदरगाह या कोची बंदरगाह या कोलकाता या विशाखापट्टनम? तो दोस्तों देश का सबसे गहरा बंदरगाह विशाखापट्टनम है, जो कि आंध्र प्रदेश में है। अगर पूछता है कि कृत्रिम बंदरगाह कौन सा है सबसे पुराना, तो ये हो जाएगा चेन्नई का बंदरगाह जो है सबसे कृत्रिम बंदरगाह है। अगर पूछता है कि भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह कहाँ पे है, तो ये मुंबई में है, महाराष्ट्र में जो पड़ता है। आइए अगले क्वेश्चन की तरफ। किस दिन पृथ्वी सूर्य के सबसे निकट होती है? तो बताइए, हम लोग कल ही चर्चा किया था इस इस विषय पे। तो आइए, चार जुलाई को होती है, इक्कीस मार्च को होती है, तेईस मार्च को या तीन जनवरी को? तो पृथ्वी सूर्य के सबसे नज़दीक होती है तीन जनवरी को दोस्तों, इसका आंसर हो जाएगा। और सबसे दूर कब होती है? तो सबसे दूर होती है चार जुलाई को।
और इक्कीस इक्कीस मार्च और तेईस सितंबर को दिन और रात दोनों बराबर होते हैं दोस्तों। अगर पूछता है सबसे छोटा दिन कब होता है पृथ्वी पे तो 22 दिसंबर सबसे छोटा दिन होता है। अगर दोस्तों पूछता है सबसे बड़ा दिन कब होता है तो 21 जून को सबसे बड़ा दिन होता है पृथ्वी पे। आइए अगले क्वेश्चन की तरफ। कोयला किस चट्टान में पाया जाता है? ये भी बहुत बार पूछा हुआ है क्वेश्चन। परतदार परिवर्तित चट्टान या परतदार चट्टान या अजैव चट्टान या आग्नेय चट्टान, बताइए बताइए इसका आंसर क्या। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा परतदार चट्टान, ऑप्शन बी। आइए अगले क्वेश्चन की तरफ। एसआई पद्धति में लेंस की शक्ति की इकाई क्या है? Option A watt, option B dioptre, option C oersted, option D metre. बताइए लेंस की शक्ति किसमें मापी जाती है? तो दोस्तों लेंस की शक्ति डायोप्टर में मापी जाती है, ऑप्शन बी इसका आंसर हो जाएगा। वाट शक्ति, शक्ति की इकाई वाट होती है, शक्ति को वाट में मापते हैं। मीटर लंबाई, लंबाई को आप मीटर में माप, मापते हैं। आइए अगले क्वेश्चन की तरफ। हवाई जहाज का आविष्कारक किसने किया था? हवाई जहाज हवाई जहाज का आविष्कार किसने किया था? हॉफमैन, राइट ब्रदर्स, एडिसन या स्टीवेंसन? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, राइट ब्रदर्स ने किया था हवाई जहाज का आविष्कार। एडिसन ने किसका किया था? तो एडिसन ने बल्ब का आविष्कार किया था दोस्तों। आइए अगले क्वेश्चन की तरफ। कोशिका में पाया जाने वाला अनुवांशिक पदार्थ क्या है? डीएनए है या आरएनए है या फिर प्रोटीन या कार्बोहाइड्रेट? दोस्तों डीएनए के आधार पर अनुवांशिक का पता लगाया जाता है तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। आइए अगले क्वेश्चन की तरफ। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम 2023 की मेजबानी कौन सा राज्य करेगा? Bihar, option A Bihar, option B Madhya Pradesh, option C Uttar Pradesh या ऑप्शन डी हरियाणा। ये खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम कहाँ होगा? अभी 2022 में कहाँ था? तो कर्नाटक में था खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम। और खेलो इंडिया यूथ गेम कहाँ था? तो असम में था अभी 2022 में। अभी 2022 में नहीं, 2022 में नहीं था, 2022 में मध्य प्रदेश में था खेलो इंडिया यूथ गेम्स। बताइए खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स कहाँ होगा 2023 का? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, उत्तर प्रदेश में होगा। उत्तर प्रदेश के चार शहरों में हो रहा है खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी के, उत्तर प्रदेश में पहली बार हो रहा है। वो चार शहर हैं लखनऊ, गोरखपुर, बनारस और एक और शहर है नोएडा। ये चार शहर में हो रहे हैं खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम। आइए अगले क्वेश्चन की तरफ, और ये क्वेश्चन नंबर आज लास्ट है। हाल ही में ट्वेंटी बीस में चार हजार रन बनाने वाले पहले खिलाड़ी कौन बने हैं? तो रोहित शर्मा, शिखर धवन, विराट कोहली, बाबर आजम। तो इसका तो आंसर आप लोग जानते ही होंगे।
इस समय बहुत ही फॉर्म में इनकी वापसी हो चुकी है। तो यह हैं हमारे शानदार विराट कोहली जी हैं, जो चार हज़ार रन बनाने वाले पहले खिलाड़ी बन के बन चुके हैं ट्वेंटी मैच में। और वनडे में सचिन तेंदुलकर के बाद अगर किसी का सबसे ज़्यादा शतक है तो इन्हीं का है अंतर्राष्ट्रीय शतक के मामले में। तो दोस्तों इस तरीके से हमने लिखा टॉप बीस प्रैक्टिस सेट के क्वेश्चन। मैं आशा करता हूँ कि वीडियो आप लोग को ज़रूर पसंद आया होगा। चलिए हम लोग फिर मुलाकात होगी कल, तब तक के लिए नमस्कार, bye bye and take care.